So hello guys, BTECH YouTuber में आप सभी का वापस से स्वागत करता हूं। तो आज हम एक एम्पलीफायर जो है बनाने वाले हैं जो काफ़ी दमदार है और हाई क्वालिटी की बेस आपको प्रोवाइड करता है। अगर आपके पास कोई भी ऐसा एम्पलीफायर है जो बहुत पुराना हो गया है और जिसकी साउंड क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं आ रही, तो आप उसको इस तरीके से बना के अपडेट कर सकते हैं और एकदम नए जैसा वो अच्छी क्वालिटी का साउंड आपको आउटपुट करके देगा। तो इस जो एम्पलीफायर को बनाने के लिए कौन कौन से कंपोनेंट की हम लोग को ज़रूरत पड़ती है और किस ट्रांजिस्टर पे बेस्ड है ये एम्पलीफायर, ये सब मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइस वीडियो पर बने रहिए, वीडियो पर हम आगे बढ़ते हैं। गाइस सबसे पहला जो हमारा पार्ट है वो है ये एम्पलीफायर का जो मॉड्यूल है वो है, और ये 1943 और 5200 पे बेस्ड है, जो कि डील करता है 30 वोल्ट से लेके 50 वोल्ट की सप्लाई तक, जो कि प्लस माइनस होती है। यहाँ आपको पॉजिटिव और नेगेटिव सप्लाई देनी पड़ेगी और साथ में ग्राउंड भी देना पड़ेगा। आप देख सकते हैं ग्राउंड के लिए जो है ग्रीन वायर यहाँ पे है और जो नेगेटिव वोल्ट है उसके लिए ब्लैक वायर है और जो पॉजिटिव वोल्ट है उसके लिए रेड वायर है। और ये जो है ये ग्रीन और येलो वायर ये आपके बेस ट्रेबल बोर्ड से आएंगी, जो कि ग्रीन जो है ग्राउंड है और येलो जो है वो बेस ट्रेबल से आते हुए यहाँ पे ऑडियो इनपुट करेगा। तो कुछ इस तरीके से ये जो है एम्पलीफायर है, ये काफ़ी छोटा है लेकिन साउंड जो है बहुत अच्छी प्रोवाइड कराता है। ये Salcon कंपनी का है और इसमें जो TT series के ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं जो 5200 और 1943 हैं। तो कुछ इस तरीके से है ये बोर्ड और काफ़ी अच्छा ये साउंड क्वालिटी आपको प्रोवाइड कराता है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि दूसरा हम लोग को किस चीज़ का ज़रूरत पड़ेगा यहाँ पे एम्पलीफायर बनाने के लिए। तो ये जो आप देख रहे हैं ये है बेस ट्रेबल बोर्ड, जो कि 245 58 से मिलकर बनता है। तो इसको सप्लाई रिक्वायरमेंट जो होती है वो है 12-0-12 की। आप बहुत ज़्यादा वोल्टेज को नहीं दे सकते हैं। और साथ में जो है इसको ऑडियो इनपुट की ज़रूरत पड़ती है, जो कि मिलेगा इस डिस्प्ले से, जो कि है मल्टीमीडिया डिस्प्ले, जिस पे ब्लूटूथ भी इंक्लूडेड होता है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे बेस ट्रेबल बोर्ड काम करता है और यहाँ से आपको देख सकते हैं कि इसको हमने इनपुट दिया हुआ है यहाँ से। तो आपको मैं इसको बैक साइड से भी दिखा देता हूँ कि कुछ इस तरीके से जो है यहाँ पे जो है ये बेस ट्रेबल बोर्ड है। इसमें जो है 4 वॉल्यूम है, जिसमें मास्टर, बेस, मिड भी है और हाई पास है और लो पास है, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे जो है आप यहाँ पे 12-0-12 के कनेक्शन कर सकते हैं। देखिए मैंने किया है यहाँ पे, चूँकि मेरे पास जो ट्रांसफार्मर था उसमें अलग से जो है कम एम्पियर पे 12-0-12 अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैंने अलग से इसको ट्रांसफार्मर से कनेक्ट किया हुआ है। तो इस तरीके से जो है ये बेस ट्रेबल बोर्ड काम करता है। यहाँ पे आपको यहाँ पे आप आउटपुट ले लें और इसको उठा के जो है हमारे ट्रांजिस्टर पे दे दें यहाँ पे। और बाकी जो है इसको सप्लाई यहाँ से मिल जाती है और इनपुट यहाँ से मिल जाता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं बैंड पास, मिड पास और हाई पास और मास्टर वॉल्यूम है। तो बहुत अच्छा ये बेस ट्रेबल है और बहुत अच्छे से काम करता है। और बाकी जो हमारे कंपोनेंट बच गए, ये फिल्टर्स हैं जो आपके काम आएंगे सप्लाई को फिल्टर करने के लिए और पॉजिटिव नेगेटिव सप्लाई को स्टेबल बनाने के लिए। और यहाँ पर हमने यूज़ किया है 30-0-30 का ट्रांसफार्मर, जो कि आपका 6 एम्पियर पे है। 6 एम्पियर पे 30-0-30 ट्रांसफार्मर, जो कि कॉपर वाइंडिंग पे है। काफ़ी अच्छा ट्रांसफार्मर है ये। तो कुछ इस तरीके से इसमें कंपोनेंट की नीड होती है। और ये जो है आपका ब्लूटूथ डिस्प्ले है। अब जानते हैं कि इसमें 5 वोल्ट की सप्लाई की रिक्वायरमेंट होती है और साथ में ये लेफ़्ट राइट का इनपुट भी खुद प्रोड्यूस करता है। तो यहाँ पे इसकी चीज़ें यहाँ पे मेंशन है, देख सकते हैं। तो इसको 5 वोल्ट प्रोवाइड कराने के लिए मैंने यहाँ पे एक 7805 का रेगुलेटर लिया हुआ है, जो कि हमारे बेस ट्रेबल बोर्ड से 12 वोल्ट की सप्लाई लेता है और यहाँ पर 5 वोल्ट निकालता है अपने डिस्प्ले के लिए। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये चीज़ें बनी हुई हैं। और आपको अगर पूरा कनेक्शन या वायरिंग डायग्राम इसका देखना है तो मैं आपको बता देता हूँ साइड से कि किस तरीके से इसकी वायरिंग आपको करनी है। तो गाइस सबसे पहले आप देख सकते हैं ये जो है ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग्स हैं जो कि ओपन है और ये है इसकी सेकेंडरी वाइंडिंग। तो ये जो है एक बार हमने यहाँ पे लगा दी जो जा रहा है कैपेसिटर के नेगेटिव पॉइंट पे, ठीक है। और ये कैपेसिटर की वैल्यूज़ भी आपको बता देता हूँ कि ये जो वैल्यू हमने इस्तेमाल करी है ये है 100 वोल्ट 10,000 MUF। अगर आपके पास 63 वोल्ट 15,000 MUF के भी कैपेसिटर है तो आप इसमें लगा सकते हैं, क्योंकि ये जो ट्रांसफार्मर आउट कर रहा है लगभग 50 वोल्ट, आप 30 मतलब ये ओवरऑल कैपेसिटर के बाद ये कहानी है कि यहाँ 50 वोल्ट हमको मिल रहा है। तो ये जो बोर्ड है ये काफ़ी ज़्यादा हाई वोल्ट भी बियर कर सकता है, मतलब 50 वोल्ट तक आप इसको आराम से दे सकते हैं। तो यहाँ से जो है हमने डायोड को उल्टा अपोजिट लगाया हुआ है, यहाँ से माइनस से प्लस ये जा रहा है, तो यहाँ पे जो है नेगेटिव वोल्ट क्रिएट होंगे, ठीक है। और इसके अपोजिट में ये यहाँ पे उल्टा हुआ लगा हुआ डायोड है, ये प्लस से माइनस है तो यहाँ पे प्लस वोल्ट क्रिएट होंगे। आप देख सकते हैं जो ग्रे कलर का डायरेक्शन है वो प्लस से माइनस की तरफ है, कुछ इस तरीके से। और जो बीच का जो है यहाँ पे ये जीरो की वायर है, तो यहाँ पे अपना ग्राउंड क्रिएट होता है। तो आप देख सकते हैं जो रेड वायर है वो इस PCB में चली गई है, जो कि मैंने आपको पहले भी दिखाया था कि कुछ इस तरीके से जो है इसका PCB होता है। तो आप देख सकते हैं कि रेड वायर यहाँ आ गई और ग्राउंड वायर, ग्राउंड नहीं नेगेटिव वायर जो है ब्लैक की है और ग्रीन वायर यहाँ पे अपनी ग्राउंड की है।
तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे हमने कनेक्ट कर दिया। और बाकी हमने ये जो है 750 मिली एम्पियर का ट्रांसफार्मर इस्तेमाल किया है, जो कि यहाँ पे बेस ट्रेबल बोर्ड को हमने दे दिया है। बेस ट्रेबल बोर्ड पे ये जो 12-0-12 का सॉकेट आप देख रहे हैं यहाँ पे हमने दे दिया है। तो यहाँ से जो है यहाँ की वायरिंग यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। और जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने 5 वोल्ट यहाँ से बना लिया है पॉजिटिव सप्लाई से, जो कि आपकी बीटी बोर्ड पे आती है। तो यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है कि कहीं पे भी आपका यहाँ जैसे बीटी बोर्ड पे जहाँ पे +12 वोल्ट बन रहा है वहाँ से आपको जो है इसकी फर्स्ट लेग पे 12 वोल्ट दे देना है और बीच पे ग्राउंड, और यहाँ से आउटपुट ले लेना है वापस, जो कि आपका घूमते हुए ये यहाँ पे डिस्प्ले पे चला जाएगा। डिस्प्ले की वायरिंग में थोड़ा सा फोकस करना है क्योंकि डिस्प्ले अपोजिट लगाने पे शॉर्ट हो जाता है। तो यहाँ से जो है ये वायरिंग सारी कंप्लीट हो जाती है कुछ इस तरीके से। फिर हमारा होम थिएटर सॉरी एम्पलीफायर बनता है, जो कि काफ़ी अच्छा बेस प्रोवाइड कराता है, साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है इसकी। और इसमें जो है इस तरीके का अगर आप बेस ट्रेबल इस्तेमाल करेंगे तो आपको अच्छा खासा कंट्रोल मिलेगा ऑडियो पे। तो चलिए हम फटाफट से अपना जो है एम्पलीफायर वो टेस्ट करते हैं और आपको इसका जो है साउंड क्वालिटी आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से ये जो साउंड आपको प्रोवाइड कराता है। और ये हमारा 8 इंच का यहाँ पे स्पीकर है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसका टेस्टिंग। तो गाइस आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हमने जो है यहाँ पर ट्रांसफार्मर की जो वायरिंग है उसको अपने बोर्ड के अंदर डाल दिया है और यहाँ पर जो है हमारा जो है एम्पलीफायर सिस्टम ऑन हो चुका है। अब हम आपको यहाँ पर एक जो है फ़ोन है जो कनेक्ट है यहाँ पर देख सकते हैं आप। तो हम आपको इसका साउंड टेस्ट करके दिखाते हैं, साउंड प्ले करके।
ਨਿੱਕਾ ਸਿੰਘ।
तो आप देख सकते
ਹੋ ਲਾਲ ਮੇਰੀ ਪੱਤ ਰੱਖਿਓ ਭਲਾ ਝੂਲੇ ਲਾਲਣ ਸਿੰਧੜੀ ਦਾ ਸੇਵਣ ਦਾ ਸਖੀ ਸ਼ਾਬਾਜ਼ ਕਲੰਦਰ। ਦਮਾਦਮ ਮਸਤ ਕਲੰਦਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਲੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨੰਬਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਦਮਾਦਮ ਮਸਤ ਕਲੰਦਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਸਖੀ ਸ਼ਾਬਾਜ਼ ਕਲੰਦਰ। ਲਾਲ ਮੇਰੀ ਲਾਲ ਮੇਰੀ।
तो गाइस आप देख सकते हैं कि कितनी क्लियर और कितनी अच्छी आवाज़ यहाँ से मिल रही है और काफ़ी अच्छा बेस ये प्रोवाइड करा रहा है। और मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि इसका जो सिंक है वो काफ़ी छोटा होता है, आप देख सकते हैं, और ये थोड़ा सा गर्म भी हो जाता है। तो अगर आपको लॉन्ग टर्म में इसको यूज़ करना है तो आपको जो है यहाँ पे या तो फ़ैन प्रोवाइड कराना पड़ेगा या फिर इसकी सिंक जो है बड़ी करके फिर इसमें फ़ैन लगाना पड़ेगा। तो अगर आप कोई कैबिनेट पे इसको माउंट करते हैं और इसको लगाते हैं तो आप क्या करिए कि यहाँ पे एक पंखा ज़रूर प्रोवाइड कराएं, 12 वोल्ट का जो फ़ैन यूज़ होता है वो आप इसमें प्रोवाइड कराएं, ताकि ये जो लॉन्ग टर्म में है ख़राब ना हो, क्योंकि लॉन्ग टर्म में यूज़ होगा तो हीट ज़्यादा होगा। बाकी ये जो है बोर्ड है इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा ये साउंड प्रोवाइड कराता है और काफ़ी अच्छा इसका आउटपुट रहता है। तो अगर आपके पास कोई ऐसा एम्पलीफायर है जो कि साउंड अच्छे से नहीं निकाल रहा है, क्योंकि उनमें जो है एनालॉग सिस्टम यूज़ होता है, तो आप इस तरीके से वहाँ पे जो है एम्पलीफायर यहाँ पे बना सकते हैं और अपने कस्टमर को दे सकते हैं, जिससे कस्टमर जो है आपको अच्छा खासा आउटपुट दे सकता है। आपको अच्छे पैसे भी इससे मिल सकते हैं और काफ़ी कम प्राइस में ये जो है बन सकता है। अगर आपको जैसे छोटा ट्रांसफार्मर भी यूज़ करना है तो आप 30-0-30 का 5 एम्पियर भी यूज़ कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है यहाँ से। ऐसा आपको अगर 100 से 150 वाट का आउटपुट चाहिए किसी एम्पलीफायर में तो आप इस तरीके से वो एम्पलीफायर बना सकते हैं। ये आराम से जो इसका पेयर जो है 1943 और 5200 का जो पेयर होता है वो 150 वाट तक निकाल सकता है। अगर आप उसको अच्छा खासा ट्रांसफार्मर यूज़ करा रहे हैं, अच्छा एम्पियर में ट्रांसफार्मर यूज़ कर रहे हैं, तो काफ़ी अच्छा ये आउटपुट आपको मिलेगा। और आपको जो है ऑडियो में इतनी हमिंग भी समझ में नहीं आई, बहुत कम हमिंग होती है अगर आप अच्छा कैपेसिटर इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं तो। और बाकी तो आपको पता ही है कि इसकी साउंड क्वालिटी कितनी अच्छी है, आपने अभी सुना इसको अच्छे से। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और जो भी आपका क्वेश्चन होता है इस वीडियो से रिलेटेड वो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ताकि मैं और भी वीडियो बना सकूं आपके लिए डिफरेंट टाइप्स में, और होम थिएटर के, एम्पलीफायर के, काफ़ी कुछ नॉलेज मेरे को है इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो आप बताएं मेरे को तो मैं आपको वीडियो बना के दूंगा। Thank you for watching.